Hey everyone, so friend कैसे हैं आप सभी? आशा है आप सभी अच्छे होंगे, मस्त होंगे, स्वस्थ होंगे और जोर शोर से आप सभी की पढ़ाई चल रही होगी। सो गाइस, हमने लास्ट लेक्चर में sanskrit में कारक प्रकरण टॉपिक स्टार्ट कर दिया था और मैंने आपको कारक का कंप्लीट इंट्रोडक्शन दे दिया है। तो जिसने इंट्रोडक्शन नहीं देखा है तो एक बार जरूर उसको देख के आइए। अगर आप उसको देखेंगे तभी आपको आगे के लेक्चर समझ में आएंगे, ठीक है। लेकिन फिर भी मैं आपको शॉर्ट में थोड़ा सा जो मैंने पिछले लेक्चर में पढ़ाया था उसको मैं रिवाइज कर देता हूं। उसके बाद आज हम प्रथम विभक्ति को स्टार्ट करेंगे, उसके बाद हम द्वितीय। तो इस तरह से जैसे कि आप सभी को पता है कि टोटल 7 विभक्तियां होती है, तो सातों विभक्तियों के हम अलग अलग लेक्चर लाएंगे। तो आज मैं आपको प्रथमा विभक्ति पढ़ाने वाला हूं। उससे पहले मैं आपको क्या कर देता हूं, कारक का शॉर्ट में रिवाइज करा देता हूं जो मैंने आपको लास्ट लेक्चर में पढ़ाया था। तो मैंने आपको बताया था कि कारक शब्द जो है वो कैसे बना हुआ है। अगर आप क्या करते हैं, क्री धातु में क्या करते हो, अगर आप णुल प्रत्यय करते हो तो इससे क्या होता है, कारक शब्द बना है, जिसका मतलब क्या होता है, करने वाला। क्या करने वाला, क्रिया करने वाला। या मैंने आपको दूसरी डेफिनेशन बताई थी, जो क्रिया का जनक होता है वो क्या कहलाता है, कारक कहलाता है। या मैंने एक मोस्ट इंपॉर्टेंट आपको डेफिनेशन बताई थी कि जिसका क्रिया के साथ साक्षात संबंध हो वो क्या कहलाता है, कारक कहलाता है। ठीक है, तो ये मैंने तीन आपको डेफिनेशन कारक की बताई थी। उसके बाद मैंने आपको बताया था कि कितने प्रकार के कारक होते हैं। तो कारक कितने प्रकार के होते हैं, 6 प्रकार के कारक होते हैं। कौन कौन से? सबसे पहला कारक कौन सा होता है, कर्ता कारक। दूसरा कौन सा होता है, कर्म कारक। तीसरा कौन सा होता है, करण कारक। चौथा कौन सा होता है, संप्रदान। पांचवा कौन सा होता है, अपादान। और छठा कौन सा होता है, अधिकरण। इस तरह से 6 कारक होते हैं और इन 6 कारकों के 6 अलग अलग क्या होते हैं, सूत्र होते हैं, जिसको मैंने लास्ट लेक्चर में आपको डिटेल में पढ़ाया था। ठीक है, तो जिसने लास्ट लेक्चर नहीं देखा है तो वो देख कर आइए, तभी आपको वहां पर सारी चीजें समझ में आ जाएगी। मैंने डिटेल में वहां पर इन सारी चीजों को विस्तार से बताया था कि कर्ता कारक क्या होता है, कर्म कारक क्या होता है, करण क्या होता है, अधिकरण क्या होता है। ठीक है, तो आप उसको पढ़ के आइए। उसके बाद मैंने आपको लास्ट लेक्चर में एक चीज आपको और बताई थी कि संबंध और संबोधन, इसको आपको नोट करना है कि ये दोनों जो होते हैं वो कारक नहीं होते हैं। क्यों नहीं होते हैं? ये कारक इसलिए नहीं होते हैं क्योंकि इनका क्रिया के साथ, इनका क्रिया के साथ क्या होता है, साक्षात संबंध नहीं होता है, साक्षात संबंध नहीं होता है, ठीक है। इसलिए ये क्या कहलाते हैं, कारक नहीं कहलाते हैं, ठीक है। तो मैंने लास्ट लेक्चर में आपको एक एग्जांपल के थ्रू आपको इसको आपको मैंने बताया था कि किस प्रकार से इनका क्रिया के साथ साक्षात संबंध नहीं होता है, ठीक है। तो ये मैंने पूरा इंट्रोडक्शन लास्ट लेक्चर में पढ़ा दिया, डिटेल में मैंने पढ़ाया था, जो कि मैंने आपको यहाँ पर थोड़ा सा इसको रिवाइज करा दिया है, ठीक है। चलिए अब हम आज का जो टॉपिक है प्रथमा विभक्ति, उसे हम स्टार्ट करने जा रहे हैं। और मैंने आपको बताया था एक चीज लास्ट लेक्चर में कि ये जो कारक प्रकरण होता है, ये जो कारक प्रकरण होता है, इसे हम क्या बोलते हैं, इसे हम विभक्ति प्रकरण भी बोल देते हैं। इसे हम क्या बोलते हैं, विभक्ति प्रकरण भी बोल देते हैं, ठीक है। क्यों विभक्ति प्रकरण बोलते हैं? विभक्ति प्रकरण इसलिए हम बोलते हैं कि जैसे कि मान लो कोई हिंदी में सेंटेंस है, ठीक है, और उसको आपको क्या करना है, sanskrit में अनुवाद करना है, तो आपको अलग अलग वर्ड में उस सेंटेंस में जो भी अलग अलग वर्ड है उसमें कौन सी विभक्ति लगेगी, तो वो आपको कौन बताएगा, वो आपको कारक बताएगा। इसीलिए कारक को हम क्या कहते हैं, विभक्ति प्रकरण भी बोलते हैं। अगर आपको कारक पता चल जाएगा तो आप बता देंगे कि इस वर्ड में ये विभक्ति लगेगी, इस वर्ड में ये विभक्ति लगेगी, और उन्हीं विभक्ति को हम वन बाय वन डिटेल में देखेंगे। जैसे कि आज के इस लेक्चर में हम क्या पढ़ने वाले हैं, प्रथमा विभक्ति को डिटेल में देखेंगे। हम देखेंगे कि प्रथमा विभक्ति कहाँ कहाँ पर लगेगी और हर एक विभक्ति में क्या होंगे, यहाँ पर अलग अलग आपको सूत्र मिलेंगे इस चैप्टर में, है ना। और उन सूत्र के माध्यम से हम समझेंगे कि इसमें प्रथमा विभक्ति लगेगी, इसमें द्वितीय विभक्ति लगेगी, इसमें तृतीय विभक्ति लगेगी, ठीक है। तो हम डिटेल में वन बाय वन विभक्ति को देखेंगे, उनमें अलग अलग आपको सूत्र मिलेंगे और उन सूत्र के माध्यम से आपको पता चल जाएगा कि इसमें प्रथमा विभक्ति होगी, द्वितीय होगी या तृतीया होगी, ठीक है। चलिए तो स्टार्ट करें। चलिए उससे पहले मैं जो लोग यूट्यूब पर लेक्चर देख रहे हैं उनको मैं इन्फॉर्मेशन दे दूं कि हमारी ऑनलाइन क्लासेस, रेगुलर क्लासेस जो होती है वो हमारे एप्लीकेशन पर होती है, जिसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, या तो आप हमारी वेबसाइट www.ayurvedawings.com उसे भी आप विजिट कर सकते हैं। वहाँ पर मैंने फ्री कंटेंट अपलोड कर रखा है, जिससे आपको आइडिया हो जाएगा कि हमारे यहाँ पर कैसे क्लासेस होती है। आपको वहाँ पर डेली लेक्चर मिलता है, लेक्चर का आपको नोट्स मिलता है, रेगुलर टेस्ट होते हैं, लाइव सेशन होते हैं, तो आपको जो भी डाउट है तो आप लाइव सेशन में आकर पूछ सकते हैं। और आपका जो सिलेबस है वो आपकी यूनिवर्सिटी एग्जाम से 3 से 4 महीने पहले हो जाएगा, ताकि आपको टाइम मिले आपकी यूनिवर्सिटी एग्जाम को पढ़ने के लिए, ठीक है। चलिए तो इस तरह से मैंने छोटा सा यहाँ पर आपको आपके लिए थोड़ा सा मेरे कोचिंग इंस्टीट्यूट का प्रमोशन कर दिया है, ठीक है। चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं। और एक चीज आपको और बता दूं कि जो लोग यूट्यूब पर लेक्चर देखते हैं तो एक बार के वीडियो को थोड़ा लाइक भी कर दिया करो, क्योंकि अब मैं लाइक करने के लिए इससे बोल रहा हूँ कि अगर कोई नया स्टूडेंट आता है तो सबसे पहले क्या देखता है, लाइक देखता है, कमेंट देखता है। तो अगर अब व्यूज तो होता है, लेकिन मान लो लाइक 4 से 5 लाइक है, है ना, तो उसमें क्या होता है, स्टूडेंट्स को लगता है कि यार इसने अच्छा नहीं पढ़ा है, तो वो क्या वीडियो को छोड़ के चल जाता है। तो मेरा मतलब ये है कि अगर आप लाइक करेंगे तो मैं और ज़्यादा स्टूडेंट्स तक पहुंच पाऊंगा, ठीक है। बस चलिए, बाकी आपकी मर्जी, ठीक। चलिए, तो आज हम क्या पढ़ने वाले हैं, प्रथमा विभक्ति। और ये जो प्रथमा विभक्ति जो होती है वो कहाँ पर लगती है, कर्ता कारक में लगती है, ठीक है। और यहाँ पर आपको एक सूत्र दिखाई दे रहा है, प्रतिपदिकार्थ लिंग परिमाण वचन मात्रे प्रथमा। और इस सूत्र में आपको चार वर्ड दिखाई दे रहे हैं। पहला वर्ड तो आपको क्या दिखाई दे रहा है, प्रतिपदिकार्थ। दूसरा वर्ड आपको क्या दिखाई दे रहा है, लिंग। तीसरा वर्ड आपको क्या दिखाई दे रहा है, परिमाण। और चौथा वर्ड आपको क्या दिखाई दे रहा है, वचन मात्रे प्रथमा। तो इन चारों में किसमें, एक तो क्या हो जाएगा, एक तो क्या हो जाएगा प्रतिपदिकार्थ, दूसरा क्या हो जाएगा लिंग, तीसरा क्या हो जाएगा परिमाण, और चौथा क्या हो जाएगा वचन। इन सब में क्या होता है, प्रथमा विभक्ति लगती है। और यहाँ पर आपको ये जो मात्रे दिखाई दे रहा है, इस मात्रे का मतलब क्या होता है, केवल। तो इसको आप कुछ इस प्रकार से बोल सकते हैं कि प्रतिपदिकार्थ मात्रे प्रथमा, मतलब प्रतिपदिकार्थ केवल में कौन सी विभक्ति लगती है, प्रथमा विभक्ति लगती है। दूसरा आप ऐसा बोल सकते हैं लिंग मात्रे प्रतिमा, यानी कि लिंग मात्र में, यानी कि लिंग केवल में क्या होता है, प्रथमा विभक्ति लगती है। तीसरा आप इस प्रकार से बोल सकते हैं परिमाण मात्रे प्रथमा, यानी कि जो भी पैमाना होता है, जो भी मेजरमेंट की यूनिट होती है, उसमें कौन सी विभक्ति लगती है, प्रथमा विभक्ति लगती है। चौथा आप बोल सकते हैं वचन। वचन तीन प्रकार के होते हैं, आपको पता है, एक वचन, द्विवचन, बहुवचन। तो वचन या संख्या को बतलाने के लिए इसमें भी क्या लगती है, प्रथमा विभक्ति लगती है। तो सबसे पहले तो आपको इस सूत्र को याद कर लो आप, है ना। आपको पता होना चाहिए कि प्रथमा विभक्ति कहाँ कहाँ पर लगती है। तो मैंने आपको क्या बताया, एक तो प्रतिपदिकार्थ, दूसरा क्या हो जाएगा लिंग, तीसरा क्या हो जाएगा परिमाण, और चौथा क्या हो जाएगा वचन। इनमें क्या होता है, प्रथमा विभक्ति लगती है। चलिए अब मैं वन बाय वन हर एक वर्ड को आपको डिटेल में समझाता हूं। तो सबसे पहला वर्ड आपको यहाँ पर क्या दिखाई दे रहा है, प्रतिपदिकार्थ। अब प्रतिपदिकार्थ का मतलब क्या होता है, तो यहाँ पर आपको एक सूत्र दिखाई दे रहा है, नियतो उपस्थितिकः प्रतिपदिकार्थः। मतलब किसी भी वस्तु की हमारे मस्तिष्क में नियत रूप से जो उपस्थिति होती है उसे हम क्या कहते हैं, प्रतिपदिकार्थ कहते हैं। हमारे मस्तिष्क में किसी भी वस्तु की नियत रूप से उपस्थिति होती है उसे हम क्या कहते हैं, प्रतिपदिकार्थ कहते हैं। नहीं समझे, चलिए समझाता हूं इसको मैं। जैसे कि ये क्या है, ये लेखनी है, ठीक है। ये क्या है, ये मोबाइल है। ये क्या है, ये नाक है, ठीक है। तो ये जो लेखनी है, ये क्या है, प्रतिपदिक है। और इसके द्वारा आप जिस भी अर्थ को ग्रहण करते हैं तो ये क्या हो जाएगा, प्रतिपदिकार्थ हो जाएगा। जैसे कि ये क्या है, ये मोबाइल है, है ना। तो इस मोबाइल से ये तो क्या हो जाएगा, प्रतिपदिक हो जाएगा, लेकिन इससे जिस भी अर्थ को आप क्या करते हैं, ग्रहण करते हैं, तो वो क्या कहलाता है, प्रतिपदिकार्थ कहलाता है। जैसे कि आपके सामने मैं एक यहाँ पर वर्ड लिखता हूँ, झ ब य अंग ण। अब मेरे को आप बताइए, ये जो वर्ड है इससे आप कुछ अर्थ को ग्रहण कर रहे हैं? नहीं कर रहे हैं। इससे आप कुछ अर्थ को ग्रहण कर रहे हैं? नहीं कर रहे हैं। आपके सामने यहाँ पर ये भी जो स्क्रीन पर मैंने वर्ड लिखा है तो इससे आपको समझ में ही नहीं आ रहा है कि आखिरकार ये है क्या, मतलब इससे आप कोई अर्थ को ग्रहण नहीं कर पा रहे हैं। अब इससे अर्थ को ग्रहण नहीं कर पा रहे, इसका मतलब ये प्रतिपदिकार्थ नहीं है। तो मैंने आपको क्या बोला कि जिस भी वस्तु का आप क्या कर पाते हैं, अर्थ ग्रहण कर पाते हैं, या तो ऐसा आप बोल सकते हैं आप कि पद के अर्थ को ही क्या कहते हैं, प्रतिपदिकार्थ कहते हैं। और इस प्रतिपदिकार्थ में क्या होता है, प्रथमा विभक्ति लगती है। जैसे कि मैं यहाँ पर एक वर्ड लिखता हूँ कृष्ण, जैसे कि मैं यहाँ पर वर्ड लिखता हूँ श्री, जैसे कि वर्ड लिखता हूं मैं यहाँ पर राम। तो ये जो वर्ड है ये क्या है, प्रतिपदिक है। श्री क्या है, प्रतिपदिक है। राम क्या है, प्रतिपदिक है। और इससे आप क्या कर पा रहे हैं, अर्थ को भी ग्रहण कर पा रहे हैं। देखिए जैसे कि अगर हम कृष्ण की बात करते हैं तो किसी व्यक्ति का नाम है ये, और व्यक्ति में भी क्या है, ये पुल्लिंग है। जैसे कि मैं श्री की बात करता हूँ, ये भी क्या है, किसी व्यक्ति का नाम है, है ना। तो और ये जो श्री है ये क्या है, स्त्रीलिंग है। जैसे कि राम की बात करते हैं, व्यक्ति का नाम है। तो इससे आप क्या कर पा रहे हैं, अर्थ को ग्रहण कर पा रहे हैं। तो जिस भी चीज से, वस्तु से, जाति से आप क्या कर पाते हैं, उसके अर्थ को ग्रहण कर पाते हैं, उसे हम क्या कहते हैं, प्रतिपदिकार्थ कहते हैं। और प्रतिपदिकार्थ में क्या होता है, प्रथमा विभक्ति लगती है। ठीक है, तो मैंने आपको क्या बोला, नियत उपस्थिति का प्रतिपदिकार्थ, मतलब किसी भी व्यक्ति या वस्तु की हमारे मस्तिष्क में क्या होती है, नियत उपस्थिति होती है, वो क्या कहलाता है, प्रतिपदिकार्थ कहलाता है। मतलब किसी भी वस्तु का हम क्या कर पाते हैं, अर्थ को ग्रहण कर पाते हैं, वो क्या कहलाता है, प्रतिपदिकार्थ कहलाता है। और प्रतिपदिकार्थ में क्या होती है, प्रथमा विभक्ति लगती है। ठीक है, अगर आप इसमें द्वितीय विभक्ति लगाएंगे तो वो क्या हो जाएगा, कर्म कारक हो जाएगा, जो क्या हो जाएगा, एकदम गलत हो जाएगा। ठीक है, तो आप देखिए यहाँ पर मैंने यहाँ पर क्या लिखा, किसी चीज का सामान्य अर्थ बतलाने के लिए हम क्या करते हैं, प्रथमा विभक्ति का प्रयोग करते हैं। तो किसी भी वस्तु का सामान्य अर्थ को बतलाने के लिए हम क्या करते हैं, प्रथमा विभक्ति का प्रयोग करते हैं। जैसे कि इसको मैं आपको समझाता हूं। जैसे कि देखो, जैसे कि यहाँ पर मैं लिखता हूं कृष्ण, है ना। जैसे कि मैंने क्या लिखा, कृष्ण, लेकिन sanskrit में इस कृष्ण का कोई मतलब नहीं है जब तक आप इसमें प्रथमा विभक्ति नहीं लगाएंगे। जैसे कि अगर मैं इसमें क्या करता हूँ, प्रथमा विभक्ति लगाता हूँ, तो ये क्या हो जाएगा, कृष्ण हो जाएगा। तो अब इस कृष्ण का आप क्या कर पाएंगे, अर्थ को ग्रहण कर पाएंगे, अर्थ को ग्रहण कर पाएंगे। इसका मतलब ये क्या है, प्रतिपदिकार्थ है। और यहाँ पर कौन सी विभक्ति मतलब इसके अर्थ को आप कब ग्रहण कर पाए, जब आप क्या कर पाए, इसमें प्रथमा विभक्ति लगा पाए। ठीक है, तो मैंने आपको क्या बोला, किसी चीज का सामान्य अर्थ को बतलाने के लिए आपको क्या करना होता है, प्रथमा विभक्ति लगाना होती है। और प्रतिपदिकार्थ का मतलब क्या होता है कि किसी भी व्यक्ति, वस्तु या जाति का बोध हो तो उसे हम क्या कहते हैं, प्रतिपदिकार्थ कहते हैं। ठीक है, I hope आपको समझ में आ गया होगा। अब यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है कुछ उदाहरण में लेकर आया हूँ आपके लिए। जैसे कि बात करते हैं यहाँ पर उच्चय हो गया, निश्चय हो गया, ये मतलब जितने भी अव्यय पद होते हैं, जिसकी बात करते हैं कुत्र हो गया, है ना, अत्र हो गया, च हो गया, ये सब क्या है, अव्यय पद है। और ये जितने भी अव्यय पद है ये सब किसके उदाहरण है, प्रतिपदिकार्थ के उदाहरण है। ठीक है, क्योंकि इनका कुछ ना कुछ क्या होता है, अर्थ होता है। जैसे कि मैंने आपको बताया था च, च का क्या अर्थ होता है, और अत्र, अत्र मतलब यहाँ आओ, इसका क्या, इसमें भी आपको यहाँ पर कुछ ना कुछ अर्थ दिखाई दे रहा है, तो यहाँ पर क्या होगी, प्रथमा विभक्ति होगी। ठीक है, तो जितने भी अव्यय पद होते हैं वो किसके उदाहरण है, प्रतिपदिकार्थ के उदाहरण है। और आपको उदाहरण याद रखना है, डायरेक्ट एमसीक्यू में आ जाएगा कि प्रतिपदिकार्थ का उदाहरण है, और अक्सर यहीं से आएगा। जैसे कि बात करते हैं उच्च हो गया, निश्चय हो गया, ऑप्शन दे देगा आपको कि प्रतिपदिका, चार ऑप्शन दे दिए जिसमें से इनमें से एक कोई रहेगा और पूछ लेगा कि प्रतिपदिकार्थ का उदाहरण है, तो आपको टिक करना है जो भी इन चारों में से जो भी आ रहेगा। ठीक है, <coughs> सॉरी, मतलब जितने भी क्या होते हैं अव्यय पद होते हैं वो सब क्या होते हैं, प्रतिपदिकार्थ होते हैं। समझ में आया मैं क्या बोल रहा हूँ, प्रतिपदिकार्थ क्या होता है? तो किसी भी चीज का आप क्या कर पाते हैं या किसी भी पद के अर्थ को आप क्या कर पाते हैं, ग्रहण कर पाते हैं, तो वो क्या कहलाता है, प्रतिपदिकार्थ कहलाता है। और प्रतिपदिकार्थ में क्या होगी, प्रथमा विभक्ति होगी। ठीक है, जैसे कि बात करते हैं यहाँ पर मैंने लिखा कृष्ण, तो कृष्ण क्या है, किसी व्यक्ति का नाम है, मतलब आप यहाँ पर क्या कर पा रहे हैं, अर्थ को ग्रहण कर पा रहे हैं, तो यहाँ पर क्या होगा, प्रथमा विभक्ति होगी। ठीक है, चलिए उसके बाद आप देखिए यहाँ पर कृष्ण श्री ज्ञानम, ये भी किसके उदाहरण है, प्रतिपदिकार्थ के उदाहरण है। तो बस एक सिंपल वर्ड में अगर मैं बोलूं तो किसी भी व्यक्ति के नाम में, है ना, किसी वस्तु के नाम में, ठीक है, या कोई भी चीज है जिसका आप क्या कर पा रहे हैं, अर्थ को ग्रहण कर पा रहे हैं, तो वहां पर क्या होगा, प्रथमा विभक्ति लगेगी। ठीक, चलिए उसके बाद हम बात करते हैं लिंग मात्र। अब पहला हमने क्या देखा, एक तो प्रतिपदिकार्थ में क्या होगा, प्रथमा विभक्ति होगी। दूसरा लिंग मात्र प्रथमा, मतलब लिंग में भी कौन सी विभक्ति होगी, प्रथमा विभक्ति होगी। और आपको पता है तीन प्रकार के लिंग होते हैं, एक तो क्या होता है स्त्रीलिंग, पुल्लिंग और नपुंसकलिंग, ये तीन प्रकार के क्या होते हैं, लिंग होते हैं। लेकिन sanskrit में इसके अलावा और भी लिंग होते हैं। जैसे कि अगर मैं आपसे पूछूं कि आज जो है, आज की अगर हम बात करते हैं, है ना, अगर मैं बोलूं कुत्र, कुत्र की अगर हम बात करते हैं, अत्र की अगर हम बात करते हैं, तो इसका कोई लिंग नहीं होता है, इसका कोई भी लिंग नहीं होता है। लेकिन इनके sanskrit वर्ड होते हैं, ऐसा तो नहीं है कि आज का sanskrit वर्ड नहीं है, आज का भी sanskrit वर्ड है जिसे हम क्या बोलते हैं, अद्य बोलते हैं, लेकिन इसका कोई लिंग नहीं है। तो इस प्रकार से अगर हम sanskrit में देखें तो जितनी भी चीजें हैं इसको हम क्या करते हैं, तीन प्रकार में बांट देते हैं। एक तो क्या हो जाएगा जिसका कोई लिंग नहीं है, जिसे हम क्या बोलेंगे, अलिंग। दूसरा हम वस्तु को किस प्रकार में बांटेंगे, जिसका कोई ना कोई नियत लिंग है, मतलब या तो वो सिर्फ पुल्लिंग है, या तो वो सिर्फ स्त्रीलिंग है, या तो सिर्फ क्या वो नपुंसकलिंग है। मतलब तीनों लिंग में से कोई एक न एक क्या है, लिंग है, नियत लिंग। तीसरा अनियत लिंग, मतलब जिसका कोई फिक्स लिंग नहीं है, मतलब एक से ज्यादा जिसका कोई लिंग है, अनियत लिंग, मतलब वो पुल्लिंग में भी है, स्त्रीलिंग में भी है, नपुंसकलिंग में भी है। तो इस प्रकार से अगर हम sanskrit में देखें तो जितने भी वस्तु है उनको हम तीन प्रकार से बांटते हैं। एक तो क्या हो जाएगा अलिंग, जिसका मतलब कोई लिंग नहीं है। दूसरा क्या हो जाएगा नियत लिंग, जिसका कोई फिक्स्ड लिंग है। और तीसरा क्या हो जाएगा अनियत लिंग। अनियत लिंग मतलब जिसका एक से ज्यादा लिंग है। और यहाँ पर भी कौन सी विभक्ति होगी, प्रथमा विभक्ति होगी। जैसे कि यहाँ पर देखिए आप उदाहरण में आप देखिए यहाँ पर अलिंग, अलिंग मतलब क्या होता है, जिसका कोई लिंग नहीं है। जैसे कि बात करते हैं उच्च है हो गया, नीचे है हो गया, मतलब जितने भी अव्ययी पद होते हैं तो इसका कोई लिंग तो होता नहीं है। अव्ययी जैसे अत्र, कुत्र, च, उच्च है, निच्चे है, इनका कोई लिंग नहीं होता है, ठीक है। तो जितने भी अव्ययी पद है वो सब क्या होते हैं, अलिंग होते हैं। और जो जितने भी अव्यय है उसमें कौन सी विभक्ति होगी, प्रथमा विभक्ति होगी, ठीक है। उसके बाद अगर हम बात करते हैं नियत लिंग, नियत लिंग मतलब जिसका कोई ना कोई फिक्स्ड लिंग है। जैसे कि बात करते हैं कृष्ण, तो ये क्या हो जाएगा, पुल्लिंग है। इससे आपको पता चल रहा है पुल्लिंग है, है ना। इससे आपको अर्थ भी ग्रहण हो रहा है। देखो जैसे कि मैं बात करता हूँ कृष्ण, कृष्ण, तो मैंने यहाँ पर क्या लगाई, प्रथमा विभक्ति लगाई। प्रथमा विभक्ति लगाने से इसका आप क्या कर पा रहे हैं, अर्थ को भी ग्रहण कर पा रहे हैं कि ये क्या है, ये पुल्लिंग है, मतलब ये प्रतिपदिक अर्थ भी है। क्यों? क्योंकि इसके अर्थ को आपने ग्रहण किया कि ये क्या है, पुल्लिंग है, ठीक है, या किसी पुरुष व्यक्ति का नाम है, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, नियत लिंग है, मतलब इसका फिक्स्ड लिंग है, क्या है ये, पुल्लिंग है। तो इसमें भी क्या होगी, आपकी प्रथमा विभक्ति लगेगी। जैसे कि बात करते हैं स्त्री, स्त्री क्या है, स्त्रीलिंग है, और यहाँ पर भी कौन सी होगी, प्रथमा विभक्ति होगी। क्यों? क्योंकि इसका भी क्या है, फिक्स्ड लिंग है, नियत लिंग है। ज्ञानम की अगर हम बात करते हैं, ये क्या है, नपुंसकलिंग है। इसके अलावा फलम हो गया, नपुंसकलिंग है, कलम हो गया, ये भी क्या है, नपुंसकलिंग है। तो इनका क्या है, फिक्स्ड लिंग है। तो जितने भी फिक्स्ड लिंग है, मतलब जिस भी वस्तु के फिक्स्ड लिंग है, वहां पर भी क्या होगी, प्रथमा विभक्ति होगी, ठीक है। अगर मैं कृष्ण की इसके अलावा और अगर मैं बात करूँ, इसके बात करते हैं बालक हो गया, पुरुष हो गया, तो ये भी क्या है, नियत लिंग है, और यहाँ पर भी कौन सी विभक्ति होगी, प्रथमा विभक्ति होगी, ठीक है। श्री यहाँ पर भी क्या होगी, प्रथमा विभक्ति होगी। इसके अलावा रमा हो गया, तो यहाँ पर भी क्या होगी, प्रथमा विभक्ति होगी, क्योंकि इसका भी क्या है, फिक्स लिंग है। लता की बात करते हैं तो ये भी क्या है, फिक्स लिंग है, है ना। तो यहाँ पर भी क्या होगी, प्रथमा विभक्ति होगी, ठीक है। उसके बाद अनियत लिंग, अनियत लिंग क्या होता है, अनियत लिंग वे लिंग होते हैं जिसका एक से ज्यादा लिंग होता है। जैसे कि यहाँ पर एक एग्जाम्पल दिया है, जैसे कि अगर मैं बात करता हूँ तट, तट का मतलब क्या होता है, जो नदी का किनारा होता है। तो इससे आप क्या कर पा रहे हैं, अर्थ को भी ग्रहण कर पा रहे हैं, मतलब ये प्रतिपदिक अर्थ तो है, लेकिन प्रतिपदिक अर्थ में भी कौन सा है, ये अनियत लिंग है। अनियत लिंग क्यों है, क्योंकि इसका तीनों लिंगों में रूप चल रहा है। जैसे कि बात करते हैं, अगर मैं इसमें प्रथमा विभक्ति लगाता हूं, अगर मैं इसमें क्या करता हूं, प्रथमा विभक्ति लगाता हूं, ठीक है, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, तटः हो जाएगा। और तटः जो हो रहे ये क्या है, पुल्लिंग है, है ना। अगर मैं इसमें प्रथमा विभक्ति लगाकर कहीं कहीं आपको यहाँ पर तटी ही भी दिखेगा, तटी ही, तो ये तटी जो है ये क्या हो जाएगा, स्त्रीलिंग हो जाएगा। कहीं कहीं आपको तटयह भी दिखेगा और ये तटयह जो है वो क्या है, नपुंसकलिंग है। तो ये जो तट शब्द है इसका क्या हो रहा है, तीनों में रूप चल रहा है, या पुल्लिंग भी है, या स्त्रीलिंग भी है, नपुंसकलिंग भी है। तो ये जो अनियत लिंग होते हैं इनमें भी क्या होता है, प्रथमा विभक्ति लगती है, ठीक है। तो देखिए आप यहाँ पर तट शब्द अनियत लिंग है, क्यों, क्योंकि इसका नियत लिंग नहीं है। क्यों नहीं है, क्योंकि यह पुल्लिंग भी है, यह कभी स्त्रीलिंग बन रहा है, कभी क्या हो रहा है, नपुंसकलिंग हो रहा है। तो इसमें भी कौन सी विभक्ति होगी, प्रथमा विभक्ति होगी। तो मैंने अभी आपको क्या बताया कि जितने भी प्रतिपदिकार्थ होते हैं, मतलब प्रतिपदिकार्थ का मतलब क्या होता है कि किसी भी पद के अर्थ को ग्रहण करना, या जिसका किसी भी, या तो फिर ऐसा बोल सकते हैं अपन कि किसी भी वस्तु का हमारे मस्तिष्क में क्या होता है, कोई ना कोई अर्थ होता है, है ना, नियत रूप से अर्थ होता है, तो वो क्या कहलाता है, प्रतिपदिकार्थ कहलाता है। और प्रतिपदिकार्थ में क्या होता है, प्रथमा विभक्ति लगती है। जैसे कि मैंने आपको उदाहरण बताया था, उच्चय हो गया, निश्चय हो गया, कृष्ण, श्री, ज्ञानम, ये सब क्या होते हैं, प्रतिपदिकार्थ हैं, और इसमें क्या होगा, प्रथमा विभक्ति लगेगी। दूसरा मैंने आपको क्या बताया, लिंग में क्या होती है, प्रथमा विभक्ति लगती है, लिंग मात्र प्रथमा। जैसे कि बात करते हैं, मैंने आपको बताया कि जितनी भी चीजें इसको हमने क्या करा, तीन प्रकार से डिवाइड किया लिंग में। एक तो क्या हो जाएगा अलिंग, मतलब इसका कोई लिंग नहीं है। दूसरा क्या हो जाएगा नियत लिंग, जिसका कोई फिक्स्ड लिंग है। तीसरा क्या हो जाएगा अनियत लिंग, मतलब जो एक से ज्यादा लिंग में है। तो इन सब में भी क्या होगी, प्रथमा विभक्ति होगी। उसके बाद अगर हम बात करते हैं परिमाण मात्र, परिमाण मात्र की अगर हम बात करते हैं तो परिमाण का मतलब क्या होता है, पैमाना, पैमाना बोल दो आप, है ना, या तो आप क्या बोल दो, नाप तोल बोल दो, है ना, या तो आप क्या बोल दो, नाप तोल बोल दो, या तो इंग्लिश में अगर हम देखें तो मेजरमेंट बोल सकते हैं, है ना। तो जितनी भी क्या होती है मेजरमेंट वाली या नापतोल वाली चीज होती है, उसमें भी कौन सी विभक्ति लगती है, प्रथमा विभक्ति लगती है। जैसे कि यहाँ पर उदाहरण दिया है, द्रोणो ब्रीही है, ब्रीही का मतलब क्या होता है, धान होता है। ब्रीही का मतलब क्या होता है, धान होता है। द्रोण का मतलब क्या होता है, बाल्टी, मतलब बाल्टी भर धान, बाल्टी भर धान। पहले क्या होता था, नापतोल करने के लिए ब्रीही हो गया, फिर यहाँ पर आपको प्रस्तो, प्रस्तो मतलब क्या था, मुट्ठी भर, मुट्ठी भर धान। तो इस तरह से मेजरमेंट की क्या होती है, यूनिट होती थी, मतलब क्या होते थे, बर्तन होते थे, उससे ही नापते थे, ठीक है। तो कोई अगर मान लो पड़ोसी के घर जा रहा है, है ना, तो वहां पे किसे मांगता था, द्रोणो ब्रीही, मतलब हमको एक जो भी मतलब जिसके बाद बाल्टी पर धान दे दीजिए। इस प्रकार से क्या होते थे, नापतोल की यूनिट होती थी। तो ये जो द्रोणो है, ये जो प्रस्तो है, तो इन सब में क्या लगा हुआ है, प्रथमा विभक्ति लगी हुई है। क्या लगी हुई है, प्रथमा, मतलब जितने भी नापतोल वाली चीजें होती है उसमें भी कौन सी लगेगी, प्रथमा विभक्ति लगेगी, चाहे वो किलो हो, चाहे वो क्विंटल हो, कुछ भी हो। तो वहां पर मतलब जितनी भी मेजरमेंट वाली यूनिट होती है उसमें क्या लगेगी, प्रथमा विभक्ति लगेगी, ठीक है। उसके बाद लास्ट में हमने क्या देखा, वचन मात्र प्रथमा। तो एक वचन, द्विवचन और बहुवचन, तीन प्रकार के वचन होते हैं। या तो आप वचन को क्या बोल सकते हैं, संख्या बोल सकते हैं। तो संख्या में भी कौन सी विभक्ति लगेगी, प्रथमा विभक्ति लगेगी। देखिए आप संख्यावाचक शब्दों में भी प्रथमा विभक्ति लगेगी। जैसे कि बात करते हैं एकम हो गया, द्वौ, भव, भव मतलब बहुत सारे, ठीक है। तो इस प्रकार से जितने भी क्या होते हैं संख्यावाचक शब्द होते हैं उनमें भी कौन सी होती है, प्रथमा विभक्ति लगती है। तो आपको क्या क्या पता पड़ा कि कहाँ कहाँ पर प्रथमा विभक्ति लगेगी। तो सबसे पहले क्या हो जाएगा, प्रतिपदिकार्थ में, मतलब किसी भी वस्तु या किसी वस्तु, जाति या व्यक्ति का जिससे हमें क्या हो, बोध हो, या जिसके अर्थ को हम क्या कर पाए, ग्रहण कर पाए, उसे हम क्या कहते हैं, प्रतिपदिकार्थ कहते हैं। और इन प्रतिपदिकार्थ में क्या होती है, प्रथमा विभक्ति लगती है, ठीक है। दूसरा मैंने आपको क्या बताया कि लिंग मात्र प्रथमा, मतलब लिंग में भी क्या होती है, प्रथमा विभक्ति लगती है। तीन प्रकार के लिंग, अलिंग जिसका कोई लिंग नहीं है उसमें भी प्रथमा विभक्ति, जिसका कोई नियत लिंग है उसमें भी प्रथमा विभक्ति, जिसका कोई अनियत लिंग है मतलब एक से ज्यादा लिंग है उसमें भी क्या होगी, प्रथमा विभक्ति लगेगी। तीसरा मैंने आपको क्या बताया, परिमाण मात्र प्रथमा, मतलब जो भी पैमाने वाले होते हैं या मेजरमेंट वाली चीजें होती है उसमें भी कौन सी विभक्ति लगेगी, प्रथमा विभक्ति लगेगी। चौथा मैंने आपको क्या बताया, वचन मात्र, वचन मतलब क्या होता है, संख्या। तो जितने भी क्या होते हैं संख्यावाचक शब्द होते हैं उसमें भी कौन सी विभक्ति लगेगी, प्रथमा विभक्ति लगेगी, ठीक है। तो ये चार, ये सूत्र आप याद ही कर लेना, ठीक है। प्रतिपदिकार्थ, दूसरा क्या हो जाएगा लिंग, तीसरा क्या हो जाएगा परिमाण, चौथा क्या हो जाएगा वचन मात्र प्रथमा। इन सब में क्या होती है, प्रथमा विभक्ति लगती है, ठीक है। चलिए, तो आपको मान लो कोई सेंटेंस दिया है, है ना, तो सबसे पहले तो आप ये समझ जाना है कि उसमें कारक कौन सा है और जो क्रिया को करता है, क्रिया को करने वाला वो क्या कहलाता है, क्या कहलाता है, कर्ता कारक कहलाता है। और कर्ता कारक अगर आपको पता लग गया तो वहां तो आप लगा दोगे प्रथमा विभक्ति, या तो फिर आपको कोई प्रतिपदिकार दिख जाए, या आपको कोई लिंग दिख जाए, या तो आपको कोई वचन दिख जाए, या तो आपको कोई परिमाण दिख जाए, ठीक है। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, प्रथमा विभक्ति लगाना है, ठीक है। देखिए अभी तो मैं आपको क्या कर रहा हूँ, फटाफट पढ़ा रहा हूँ। जब ये पूरा चैप्टर हो जाएगा ना उसके बाद मैं क्या करूंगा, एक अलग से लेक्चर लूंगा जिसमें मैं इस चैप्टर से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन है, सारे क्वेश्चन जो भी एग्जाम में आ सकते हैं, सारे क्वेश्चन की मैं यहाँ पर प्रैक्टिस करा दूंगा एक से दो लेक्चर में, ठीक है। तो अभी तो आप क्या करिए, मैं जो आपको पढ़ा रहा हूँ उसको ध्यान से पढ़िए, साथ में आप नोट्स को पढ़िए। अगर आपको कोई डाउट हो तो आप मेरे से पूछ भी सकते हैं व्हाट्सएप ग्रुप पर, ठीक है। तो या तो आप मेरे को पर्सनल मैसेज भी कर सकते हैं, तो मैं आपको बता दूंगा, आपका डाउट को क्लियर कर दूंगा, ठीक है। तो अभी आपको क्या करना है, जो मैं पढ़ा रहा हूँ उसको लेक्चर को देखिए, नोट्स को रिवाइज करिए, है ना। अब जैसे ही चैप्टर खत्म हो जाएगा तो उसके बाद में इस चैप्टर की अलग से आपको जो भी क्वेश्चन आ सकते हैं तो उनकी मैं प्रैक्टिस करा दूंगा, ठीक है, ताकि आपका कॉन्फिडेंस बढ़ जाए, ठीक। चलिए, और आपको आइडिया भी हो जाएगा कि किस प्रकार से यहाँ पर इस चैप्टर से क्वेश्चन आ सकते हैं। अब संबोधने च, संबोधने च मतलब संबोधन में भी क्या लगती है, प्रथमा विभक्ति लगती है। अब संबोधन मतलब क्या होता है कि किसी को देखो अपनी तरफ ध्यान देने के लिए जब हम क्या करते हैं, किसी का आह्वान करते हैं तो उससे हम क्या करते हैं, संबोधन। जैसे कि बात करते हैं हे कृष्णा, हे राम, भो कृष्णा, तो इस तरह से हम क्या करते हैं, अपनी ओर आकर्षित करते हैं किसी को, या अपनी ओर क्या करते हैं, आह्वान करते हैं, तो उसमें भी हम क्या करते हैं, प्रथमा विभक्ति लगाते हैं। मतलब संबोधन। जैसे कि बात करते हैं यहाँ पर देखिए हे राम, हे कृष्णा, हे जो होता है क्या होता है, संबोधन का चिन्ह होता है, ठीक है। वो हो गया, मैं लास्ट लेक्चर में आपको डिटेल में बताया था। तो संबोधन वाले में भी क्या होती है, प्रथमा विभक्ति लगती है। तो किसी को जब हम क्या करते हैं, अपनी ओर आकर्षित करते हैं, तो आह्वान करने के लिए हम जो भी शब्द को बोलते हैं तो उसमें भी क्या होती है, प्रथमा विभक्ति लगती है। मतलब संबोधन में भी कौन सी विभक्ति लगेगी, प्रथमा विभक्ति लगेगी, ठीक है। और मैंने आपको बताया था कि संबोधन जो होता है वो कारक नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि इसका क्रिया के साथ साक्षात संबंध नहीं होता है, ठीक है। और लास्ट लेक्चर में मैंने आपको एक उदाहरण के थ्रू आपको समझाया था कि कैसे संबोधन और संबोधन का क्रिया के साथ संबंध नहीं होता है। तो जिसने नहीं देखा है तो वो देख के आइए, तब जाके आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। नहीं तो आप रट लोगे और रटने से काम चलेगा नहीं, भूल जाओगे, ठीक है। बाद में अगर एग्जाम में आएगा कि किसका क्रिया के साथ साक्षात संबंध नहीं होता है या इनमें से कौन कारक नहीं है, तो आप फिर कंफ्यूज होते रहेंगे, ठीक है। तो बेहतर है कि आप लेक्चर को देखो, ठीक। चलिए, उसके बाद मैंने आपको लास्ट लेक्चर में स्वतंत्र कर्ता, इसको मैंने डिटेल में बताया था। कर्ता क्या होता है, क्रिया को करने वाला क्या कहलाता है, कर्ता कहलाता है या कर्ता कारक होता है। और कर्ता जो होता है वो कैसा होता है, स्वतंत्र होता है। मैंने आपको बताया था, जैसे कि मैं उदाहरण लूं, रामः गच्छति, रामः गच्छति, तो यहाँ पर कौन सी क्रिया हो रही है, यहाँ पर जाने की क्रिया हो रही है, गमन क्रिया हो रही है। और क्रिया को कौन कर रहा है, तो राम यहाँ पर क्या कर रहा है, क्रिया को कर रहा है। इसका मतलब राम क्या है यहाँ पर, राम कर्ता है। राम क्या है, कर्ता है, क्यों? क्योंकि क्रिया को कर रहा है। और ये जो कर्ता है ये क्या है, स्वतंत्र है। ये क्या है, स्वतंत्र है। स्वतंत्र क्यों है? क्योंकि अभी तो ये क्या कर रहा है, जाने की क्रिया कर रहा है, लेकिन इस पर डिपेंड करता है, ये पीने की क्रिया भी कर सकता है, ये खाने की क्रिया भी कर सकता है, पढ़ने की क्रिया भी कर सकता है। क्या कर सकता है, ये पढ़ने की क्रिया भी कर सकता है। तो ये राम पर डिपेंड करता है, कर्ता पर डिपेंड करता है कि वो कौन सी क्रिया करेगा, ठीक है। इसीलिए पाणिनि जी ने क्या बोला कि कर्ता जो होता है वो कैसा होता है, स्वतंत्र होता है, ठीक है। कर्ता कैसा होता है, स्वतंत्र होता है। क्यों? क्योंकि कर्ता पर ही डिपेंड करता है कि वो कौन सी क्रिया करेगा, ठीक। तो इसीलिए सभी कारकों में कर्ता कारक जो होता है क्या होता है, स्वतंत्र होता है, जिसको मैंने लास्ट लेक्चर में भी आपको ये डिटेल में बताया था, ठीक है। चलिए, तो इस तरह से हमने आज क्या देख लिया, प्रथमा विभक्ति देख ली। और प्रथमा विभक्ति से हमने क्या सीखा, हमने ये सीखा कि एक तो कर्ता में प्रथमा विभक्ति लगती है, दूसरा एक सूत्र हमने देखा प्रतिपदिकार्थ में क्या होती है, प्रथमा विभक्ति लगती है, प्रतिपदिकार्थ मात्र प्रथमा। दूसरा हमने क्या देखा, दूसरा हमने देखा परिमाण मात्र प्रथमा। तीसरा हमने क्या देखा, जितना भी वचन मात्र जो होता है, संख्यावाचक शब्द होते हैं, उसमें भी क्या होती है, प्रथमा विभक्ति लगती है। और चौथा किसमें, तो एक तो हमने क्या देख लिया, <clears throat> हाँ चौथा हमने क्या देखा, लिंग मात्रे। तो प्रतिपदिकार्थ मात्रे प्रथमा, लिंग मात्रे प्रथमा, वचन मात्रे प्रथमा और परिमाण मात्रे प्रथमा। तो इन चारों में क्या होती है, प्रथमा विभक्ति लगती है। ठीक है, चलिए तो I hope आपको सब कुछ समझ में आ गया होगा। अब now next lecture में हम द्वितीय विभक्ति को देखेंगे। द्वितीय विभक्ति थोड़ी बड़ी है तो इसको मैं दो पार्ट में लाऊंगा, उसके बाद बाकी सबको हम एक एक पार्ट में करीबन 4 से 5 चैप्टर में, यानी कि 2 से 3 दिन में हम ये जो कारक चैप्टर उसको पूरा कंप्लीट कर देंगे। ठीक है, चलिए तो I hope आपको समझ में आया होगा। अगर आपको कोई डाउट हो तो आप व्हाट्सएप ग्रुप पर पूछ सकते हैं, ठीक है, या तो आप मेरे को पर्सनली मैसेज भी कर सकते हैं। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए okay bye, see you again.